नमस्कार दरश्रक में तो आती दीमा फरी एक वार स्वाग अच्छा आती थी यह वो कारेकरंग पे जे कारेकरंग मा विशिष्ट व्यक्तित्व साथ आपनी मुलाकात कराया वेशन है वातो करिये शेंद्रण आजे एक वो विशिष्ट व्यक्तित्व आपनी साथ है अने तेनेज लईने आजे एक अलग प्रकारेज आती थी नॉर्मली आती थी कारेकरंग मा हर हम्मेश एंकर अने गेस्ट एबनने एमनी स्पेसिफिक सीट्स मा बैठावे जे परन्तु आजे जे प्रमाने आती थी थी एज प्रमाने आजे आ इंट्रू खास के ने इंडिविजल आ इंट्रू मा अमें आ एक पैटर्न लागा छे नभी इट्स वाकिन वाकिन जमीन पर अने जमीन पर एटला माटे के जमीन साथे जेने काम करू जमीन साथे जेने प्रेम छे जमीन माटे जे वो लड़े आछे ज सबसे पहले तो मैं पुछना चाहूँगा नॉर्मली जब तक रेकरगनाइजेशन नहीं मिलता तब तक उस आत्मी की वो पहचान या तो उतनी हाइट उसकी है वो दुनिया को मालूम नहीं पड़ दी राजेंद्रसीन जी ने मेरे इसाब से 74 से कुछ एक ठान लिया था 15 साल की उम्रस है लेकिन उसके बाद उनको रेकरगनाइजेशन तब ही मिला जब उनको मैकसे से होड मिला तो क्या इस देश में जब तक यह लेबल नहीं लगता एक सर्टिफिकेशन नहीं मिलता कोई एवोर क्या सभा आए कभी मुझे नहीं हुआ और मुझे नहीं होने का कारेंग यह था कि शुरू के 4 साल मेरे लिए बहुत मुष्किल थे जब मैंने काम VAऴ शुरू किया उर राज 1 स्थान में क्योंकि मुझे ना पानी की समझ थी ना मेरी पानी की कुछ पढ़ाई भी नहीं थी मैंने तु वहा के समाज से से शीक-93 पानी काया उसके समाधान का युटा। और धरतीमे पानी नहीं था हुप, थर्तीके ऑपर पानी नहीं था। रोग बे पानी होके उजड गए थे। और मैंने वहां से लोगों से सिखा तो शुरू में मुझे अनपड किसानों ने कहा कि यह जो धर्ती का पेट है ना पानी से भर जाला तो सूरज चोरी को नहीं करें और मारे पानी की कमें को नहीं हो तो जब उन्होंने मुझे सिखाया तो मेरी पढ़ाई कैसे की उन्होंने जित्ते भी वहां के सब सूखे कोई थे उस इलाके के बीस सूखे कोई में मुझे नीचे उतारा और कहा धर्ती का पेट देख लिजो कहिया सल्च ही में और मुझे धर्ती के जो सबसर्फेस और अंडर स्फवे देखके मुझे पता चल गया कि धर्ती का पेट जहां से खुला है वहां यदी उसके ओपर पानी होगा तो दर्ती के पेट में होगा और धर्ती के पेट में से सूख चोरी कोई कर सके तो के आपको पता है राजिस्तान में हमारे इलाके में कुल इत्ती बारिस होती थी नो इंच उसमें से इतनी जो है आदा इंच बारेस तो 24 गंटे में सूरज उड़ा लेता था तो सूरज के वोपरेशन को वास्पी करण को रोकने के लिए उन्होंने कहा कि जो भी में कह सकते हैं कि बड़े-बड़े पैसों से जो कोर्सिस करवाये जाते हैं इतनी बड़ी-बड़ी डिग्रिया लेके सिखाने वाले होते हैं शायद छोटे इंसान की बात मेरे इसाब से वह अगर समझ ले या तो उनको इंप्लिमेंट करें तो बहुत सारे प्रोब्लम देश में देखो ऐसा है आज की जो इस देश की यूश्टी है वह हमें क्या पढ़ाती है वह पढ़ाती है कि धर्ती के पास प्रकरती में जो भी कुछ डिपोजिट से उनको अब्स यूज के नाम पर उनको एक्सप्लेट करने की टेकनलोजी सिखाती है वह इंजिनिरिंग तो आज हिदुस्तान की जित्ती भी इंजिनीरिंग कॉलेज हैं, इंजिनीरिंग इन्जिनीरिंग इन्टी हैं, तेकनोलोजिकल इंस्टीूट है, जाए वो IIT हो चाहिए जो हो, उन सब में पढ़ाई होती है, केवल और केवल जो भी कुछ नेच्छरल डिसोर्स आपके पास ह उनको आप कैसे एक्सप्लूइट कर सकते हैं, तो जब आपकी पढ़ाी एक्सप्लूइटेशन होती है, तो उसमें से पॉलु़ुआइशन निकल आता है, और जब पॉलुशुन और एक्सप्लूइटेशन, दो चीजें आपकी टेक्नोलोजी और इंजिनिरिंग पढ़ाती है, तो उसके लिए आपको धरती चाहिए होती है, जंगे चाहिए होती है, तो फिर आप उस पर एंक्रोच्मेंट करने की कोशिज करते हैं, तो आज की जो हमारी सिक्षा है, उस सिक्षा में पॉलुशन, एक्स नदियों को नाले बनाता है, जिस ब्रश्टाचार ने इस देश की सारी नदियों को नाले बना दिया हो, और जिस जंगे की नदिया सबसे ज़्यादे गंदी हो, वो इसको सबसे ज़्यादा मान है, तो यह जो मान का तरीका बदला है, यह विकास की परिभाशा हमारे मन में हमारी आखों में हमारे दिल दिमाग कर लिए कर विकास इसी वड़ पर आता हूं क्योंकि इस बात पर बार बार चर्चाय बहस बहुत हो जुकिए सही माइने में विकास राज़ेंदर सिंग कि सको मानता है देखे जो असले विकास है वो यह है कि जो भी प्रकरती में है जिस प्रकरती में जिन पंच महाभूतों से हमारा सरीर निर्मित हुआ है वह हम चोटे बच्चे थे और चोटे बच्चे से बड़े हुए यह हमारा विकास हुआ हम जिस धर्ती पर रहते हैं उस धर्ती पर यदि हमने किसी का बिना नुकसान किये बिना बिगा की हमारे सारे विकास के कामों ने हमारी प्रकृति को सम रड बनाने का और प्रकृति में सनात्नी विकास करने Pegas utilizz करने का जो कुरम हम पैदा करते हैं वो सच्छा मुच विकास होता है ग्यान कव विस्था पित करता है सबसे पhले फिर हमारी धर्ती की हर्याली को विस्थापित करता है फिर हम लोगों को वहां से विस्थापित करता है वहां की मिट्टी को विस्थापित करता है और फिर इस सब के विस्थापन के बाद हमारे चारों तरफ विकृतियां पैदा होती है जो हमारी मूल जंगे है जो हमारी शबन करती है जब उसमें विस्थापन नाने लगता है जब घ्यान में विस्थापन आने लगता है तो व्илось तरफ पैदा होती है और व् मेरे हिसाब से इतने सारे लोगों को है फिर दियो की कमी है मैरे मेरा बैजिक सवाल यही है त आप से कि यह इतना साधान हमारे पास होने के अगर हम इतना डैवलोप नहीं हमारे पास संसाधनों की कमी नहीं है, हमारे पास साधनों की कमी नहीं है, हमारे पास बुद्धिमान लोगों की कमी नहीं है, तो लेकिंग कहां है, क्योंकि आपने, क्योंकि ये सवाल इसलिए आपका जवाब इसलिए authentic है, क्योंकि आपने इन सब को बारी काई से देखा है, इन सभी विशम परिस्टियों में भी आपने कुछ करके दिखा एक कहां लगी आपको विशम ताय देखो जब तुम्हें मैं एक बुन्यादी सिदर्ब बताता हूं भारत के वैपार में बिजनिस में दो सब्धोते थे एक होता था सुब और दूसा होता था लाब जब तक भारत के वै अभी सबस्त आपारियों को महाजन और स्वेष्ट्री कहा जाता था आजकल हमारे जो इक आस है इस हमारे रिकास में विए सुब नहीं बचा है केवल लाब बचा है ert Girajten σ właściwie 20 lutas कि मेरे परोहजिका क्या नुकसान होगा मेरे नीचेवाले गया नुकसान होगा मैं जिस जमील पर पानी रोक रहा हूं और उस पानी को ओडा रहा हूं तो नदी शूख जाएगी नदी मर जाएगी ये दुसरी बात अब कितना प्रकूरूती के साथ च्छहानी करना उसके उसके रिजल्ट्ट्स भी फिर दुनिया देख चुकी है चाहे हंदुस्तान का कोई भी को ना वीया विश्व का कोई भी कोन हो रादर सिख जी आपने बताया कि मेरा फाइदा होता है बस मुझे वो देखना है मुझे ये नहीं देखना है कि मेरे पड़ो सी को कितना नुकसान पहुंचता है नेशनल पॉलिसी जब भी बनती है क्योंकि आप तो सेंट्रल गवर्मेंट की कमिटी में भी है तो क्या आप जैसे लोगों की आवाज नहीं सुनी जाती या तो जो भी ठेकेदार है जो भी ज़्यादा शक्तिशाली है जिनको कोई ऐसा benefit लेना है, advantages लेना है ऐसे लोगों के सामने आप आप लोगों जैसी आवाज कहीं बुलंद नहीं हो पाती है बाई इस वकट इस देश में कोर्प mashed and contact Fed कोई भी कॉर्परेट और कॉंटेक्टर जब कोई डीपीर बनाता है किसी प्रोजेक्ट का नेता और अधिकाद रिजाइन वह नहीं लेकिन लेकिन बहुत टाइम लगा दिया नहीं मैंने टाइम नहीं लगाया मैंने तो बिल्कुल तुरंत रिजाइन कर दिया कि यदि सरकार क है और जो कॉंटेक्टर डीपी आर बनाता उसको पास करती है तो हमें नाशनल गंगा। कि अ portion लेकिन इसी में साथ में रह के क्या आप नहीं कर सकते दें अंदर रह के आपकी बात के साथ जूड़े हुए ज़्यादा लोगों को क्या आप आप नहीं कर सकते थे ऐसा है कि इस वक्त सरकारें केवल और केवल उन ठेकेदारों की और उन कॉर्परेट की सुनती हैं जो उनको लाब पुछाते हैं जो सचमुच में इस समाज का इस रास्ट का हित चाहते हैं उनको कोई सरकार सुनने रही है अरे आप अपने गुजरात को देखिए गुजरात में हमारी जो हमने इंडस्ट्री जो बंद कराई थी राजस्थान से वह पॉलिटिंग इंडस्ट्री थी इतना पॉलिशन करती थी वो उन्होंने सारा बीछडी के सारे कुओं को लाल पानी में कर दिया था वहां से बंद कि यह एक सरकार नहीं कर रही है या दिल्ली की सरकार नहीं कर रही है इस वकत सारी सरकारे और पॉलिटिकल पार्टी कॉंटेक्टर डिवन डेमोक्रेसी की पक्सदर है और वो केवल और केवल कॉंटेक्टर को और कॉर्परेट को प्रोटेक्ट करती है गरीब का पीने का पा माइक बंध हैं इस वक्त जो सरकारें हैं वो केवल और केवल एंद्बच में इसलिए कहते हूं जहाँ खी भारत आज विन्स प्रापर का और नतर 이제 फिराम नेında च्छिवा ठीशनद तर्सा डे आप ना doğru और रिंव उन और पन दो को विरामत फरीयक वार स्वागेच शापनू कारेगरम आती थी मा वात कर रहे हैं अच्छा बड़े राजेंद्र सी सादें लाज़सी जी परसनल बात पर आ जाते हैं आपकी लाइफ में दो साल बहुत ही इंपोर्टन रहें जहां तक अगर मेरी जानकारी मेरा ज्यान है एक था 74 या 75 शर्मा जी से आपकी भेट हुई रमेश शर्मा जी अगर मैं गलत नहीं कहता हूँ और दूसरा 1984 या 85 जब आपने गवर्मेंट में से रिजाइन दे दिया अपना अपना खुद का घर बेचा आपने तेभी सजार में मैं पहली घटना जानना चाहता हूँ रमेश शर्मा जी से भेट और आपमें आवे बदलाव की देखो मेरा जनम दिली के बहुत पास डोला गाओं में हुआ दिली से 35 किलोमेटर गूर्मेश जी दिली में गांधी सांथी प्रतिस्थान में रहते थे और उ हमकी भेट हुई क्योंकि वो एक सिविर में आय थे नसेस के और उस भेट में हम लोग इतने बातों में रम गए रच गए बस गए कि हमें लगा कि भई हमारी अच्छी दोस्ती हो सकती है वो मुझसे उम्र में कुछ एक-दो साल बड़े थे मैं उम्र में चोटा था मैं 15-16 साल के उम्र थी तो वो हमारे गाउं में रहे और उन्होंने हमारे गाउं में कुछ अच्छे काम करने की कोशिज की मैं इस्कुल में से आके फिर अपना पूरा समय गाउं के भलाई के अच्छे कामों में मैं और रमेश जी मिलके करते थे बच्चों को अंगर जी पढ़ तो भी जो इसली आखन कोश Jew अच्शי बीज होंगे उन भीजो में अंकुरण हुआ और हमें लगा कि यही तो काम है अनंद का इसे में जुझे है इसी में मिलता है। बस बस उसमें अनंद मिलने लगा। फिर हम लोग थोड़ा दूर कॉलिज बे पढ़ने चले गए तो फिर भी हमें उस आनंद में जो एक तरह की अनुभूती हुई उसमें से फिर हमने कॉलिज में भी अपना विद्यार्थियों के साथ उनका संगठन बनाना और जनता रेल चेकिंग और यह सब तरह के काम हम पर विद्यार्थी हैं हम जो जानते थे वह आरे विद्यार्थी दूसरे साथ नोगू बिल्कुल नहीं आता था हम लगता था की हम जानते हैं दुनिया को और वह वह लों थामेश के कारण जानते था म्य्य फिंद्ध भैय हमें बराबर जामद करहने चछा करते थे और मैं अपना एक हमसे ज़ादा घहरा संस्कार था तो उस संस्कार की चाया हम लोगों में आपस में एक दूसरे में बराबरी में आ रही थी मुझी यह लगता है कि एक अच्छा को बैचने की घड़ी आई या तो सोच लिया कि अभी यहां कुछ नहीं रखा जस्ट यहां से निकलना है मेरे इसाब से कहीं मन उठ गया था कि अभी अभी यहां नहीं देखो जब तक मन नहीं उठता ना तब तक आप अपनी अपनी किसी चीज को नहीं बेचते हैं आपका ज तो इस गाओं का नाम भी मालूम नहीं था कि हमें किस गाओं में जाके रहना है मेरे इसाब सबस में बैठके टिकेट लिया बोले लास्ट बस्टॉप का दीजिए हां और तब एक ही बस चलती थी घाट गेट से जैपूर से उस इलाके में तो उसने कंड़क्टर ने हमें ट है क्या जवाण लड़के लड़किया का आजgle है क्या करेगा अपर रखला आदमी आया होगा बुरे वक्त में ब्हला आठमी आता है और यह घाओं के लिए बुरा वर्थ है अब ना बारीश है ना पानी है इसको मंदिर में ले जाके रख दो और हमें उन्हों फोछ सी आजुंत के तो फेव पर फह प्रकृति आप से जो कराना चाहती है न नियती वह हता है मुझे सच मुच मालूम नहीं था कि यहां जो यह बादल पानी लेके आते हैं, वो समुद्र से जो खारा पानी है, सूरज जब उसको उडाता है, तो सूरज समुद्र के खारे पानी को मीठा कर देता है, और सूरज में ही वो ताकत है, सूरज में ही वो ताकत है, जो समुद्र आके बरसता है ये पानी सूरज फिर दुबारा उड़ा लेता है तो हमें यहां सूरज को कहना है कि तुर्यार हमारा पानी मत उड़ा यह सब अभी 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 बात बात यह करते हैं कि सफल ताकी तो बात कर दी क्योंकि बहुत सारी लोग जब ऐसे एवर्ड मिल जाते है या तो इतने लोग आपके बारे में जब बाते करते है टीवी मीडिया वाले जैसे हम आगे इंट्रूस ले लेते आपके ये पूरा सफर इतना आसान तो नहीं होता बाल बनाने के बाल में जैसे हम डाई भी करते है बाल में डाई नहीं करते है ऐसे ही नॉर्मल खादी के कपड सबसे ज्यादा आपको कौन सी लगी ती जिसमें सबसे ज्यादा आपको दर्द पहुंचा हो सफलता मिली नहीं मिली वो दूसरी बात लेकिन कहीं एक चोट पहुंची हो सबसे ज्यादा मुश्किल ही आई हो ऐसा कौन सा टास था मेरी जिन्दगी में सबसे पहली मुश्किल थी वो ये थी कि जब गोपालपुरा गाउं का पानी का काम पूरा हो गया तो वहां के इरिगेशन डिपार्टमेंट ने मेरे खिलाफ मेरे और सरकार का पानी रौक लिया है और उसके लिस सेक्शन 55 और शैक्शन 58 में मुझे उन लोगों ने देए बेजने की तईयरी के तो मैंने कहा कि यार मैंने तो पानी रोगा नही है यह तो जिन की जमीन पे पानी बरसता है उन सब लोगों के के लिए भले के लिए तो यह तो जिनकी जमीने हैं, उन जमीनों पर जो पानी बरसा है, वो पानी तो उनका है, क्योंकि नेचर ने उनको दिया है, यह राजी सरकार का कैसे हो सकता है, लेकिन उन्हों ने मेरे खिलाब सब कारवाई की, और कारवाई की, तो मैं जरा बहुत बहुत दुखी हुआ, ब यह वह इस बीचान से बात मित्रे के से वह इक हूए, कि इस जमीने जो पानी आता था जहां ऊपर की तरह पानी आता, हमने वह नहीं प्लान dużoकेशन किया तो जिस जगह पर प्लान्टेशन किया था इसलिए इसलिए हो इसलिए कि आ नुपर के बॉन की के लोगों की जमीन थी यह सब पता लेकिन उसके बाब जूद भी राजस्थान सरकार एक के बाद एक के बाद एक डंडा मुझे चलाती रही और मुझे लगता है जब कि मैं अपने लिए कुछ नहीं कर रहा था मेरे मेरे पास तो आज भी एक भी इंच जमीन मैंने कभी वहां किसी के ली नहीं भाई वो जो जमीने हैं वो तो सब समाज की है वो पानी जहां मैंने वो पेड़ लगाये थे वो आज भी वहां के समाज का है समाज का पेड़ है समाज का जंगल है समाज का पानी है लेकिन सरकार को समझ में नहीं आया असलित में मन को बहुत कुस्ट हुआ कि यार यह सरकारे समझती क्यों नहीं है, यह राज इसको वेलफेर स्टेट कहते हैं, इसको यह डेमोक्रासी कहते हैं, इस डेमोक्रासी में रिसोर्स के डेमोक्राइजेशन का जहां भी कोई काम होता है, उसको यह प्राइविटाइज करने में, कॉंटेक्टर को देने में, उ उसको यह क्यों तोड़ना चाहते हैं इतनी मुश्किल या इतनी कठी नहीं है शुरू शुरू में तो शायद परिवार में से भी कहा होगा कि यह क्या क्या कर रहा है भाई पागलपन है हाँ क्या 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 कहा था भाई आप जानते हैं मावाप हों पत्नी हों परिवार हों र लिए जंगय नहीं है खाने के लिए रोती नहीं है ऐसी जंगय रहने लगते हैं तो घर के लोग भी कहते हैं तो यह बिलकूल पागल है इसको थोड़े दिन देख लो दिमाग ठीक हो जाएगा तो फिर आ जाएगा लोटके मैं बगवान का त्रात्तर करता हूँ कि मुझे घ् साल पहले था, वैसे यू पागल आज भी हूँ और यह पागल्पन मेरा बना रहे है, मुझे इस से Sigour का मी मिसी की हो है. इस पागलपन में पारिबारी खुशिया की हो, मुझे कभी नहीं लगता, मुझे लगता है कि फिर बाद में जब परिवार को लगा कि यह पागल जरूर है लेकिन यह अच्छे के लिए है तो फिर परिवाद ने मुझे बहुत साथ दिया और मैं आज कह सकता हूं मुझे बहुत गोरव है कि यदि मुझे अपने पूरे काम का स्रे किसी को देना हो तो मैं अपनी पत्नी को दूँगा क्योंकि मेरी पत्नी ने ऐसी विकेट परिष्थिती सुरू में नाराज हुई सुरू में सब जानते हैं उनको लगता है कि इसको ठीक कर सकते हैं तो ठीक करें तो उतना उसको अधिकार भी है अगर नहीं करते तो फिर उनके साथ जूट जाते हैं यहां रोकूंगा वक्त नमस्कार फरियक और अपनू स्वागचे कारेकरम अती थीमा अंदिम तबक्कानी वातो खुबज रस्प्रद व्यक्ति राजण रसी सादेनी राजण रसी जी राजपूत परिवार से बिलोंग करते हैं बेजिक वर्च्यू होता है राजपूतों में सहन नहीं कर पाते हैं कोई भी गलत चीज हो तो या तो आवाज उठाएंगे या तलवार उठाएंगे हाथ तो उठाना बहुत दूर की बाद है आवाज के बाद सीधी तलवार उठ जाती है ऐसे परिवार से बिलोंग करते करते हैं अलग अलग लोगों से मिलके अपना ये नम्र सौमिय भाशा और सभाव कैसे बरकरार रख सकते हूँ देखो ऐसा होता है कि जब आप जीवन में साजय भविष्य के कामों में लगते हैं तो ये विनम्रता सहस्ता से आपके अंदर आ जाती है और फिर ये लगता है कि यार हम किसके लिए जी रहे हैं किसके लिए कर रहे हैं तो जब ये साजहापन आता है ना तो ये साजहापन और साजे भविष्य की द्रष्टी विनम्रता आपके अंदर इन्बिल्ट कर देती है। मुझे तो नहीं लगता कि मैं बहुत विनम्र हूँ क्योंकि मैं तो सबसे जादा हिंसक मानता हूं। पने राजस्तान के माःनिंग माफिया इस चार Erstar Mines बंद करवाई तो उनके लिए तो मैं ही सबसे बढ़ा हिंसक हूं। मैंने पानी लूट रही थी कंपनी именно कर वाया है उंके लिए में हमको रवरी नदी में जो बहुत सारी कंपनिया पानी को लूट के लिए दिश्टलरी और व्यूबरी लगाना चाहती थी मैंने उनको बंद करवाया तो मैं उनके लिए हिंसक हूँ तो मैं इतना मतलब उनकी द्रस्टी में जितना मैं समझता हूं उत्रे नहीं है उनकी द्रस्टी में बिल्कुल और तुम यदि देखो तो जीवन में मेरे उपर तो इतने हमले हुए मैं उसी उसी बात पर आ रहा था था थ्रेटन और हमले ऐसी एक ऐसी इंटरेस्टिंग बात जो शायद आद तक आपने किसी को नहीं बताई जो पहली बार बताना चाहेंगे प्रिके ऐसा है कि मैं युवा था अभी भी है और यह सब माइन्स बंद हो गई तो यह जो माइनिंग माफिया था यह बहुत बोखलाय हुआ था इन्हों ने मेरे ऊपर पांच रेप के केस एक दिन में लगाए अलग-अलग से ओ आपको मालूम है मेरे खिलाफ एक सब्ताहा में 48 केस सुप्रीम कोर्ट में इन्होंने किये और राजस्तान सरकार ने इनको क करने की पर्मिशन दी वह तो सुप्रीम कोर्ट में एक बहुत ही ओनेस्ट चीप जस्टिस थे उन्होंने कहा कि एक ऐसा वेक्थी जो माफिया से लड़ रहा हो उसको कहा यह सब रेप एप करने का पुर्सत मिलता होगा क्यों करेगा वो और सरकार को डाटा कि तुम्हें इत उसको तुम इतना तंग कर रहे हो अब इस वेक्ति के खिलाब कोई भी मुकदमा करना है तो पहले सुप्रेम कोट से पूछना है तो मुझे लगता है कि यह जो हमारी देश की डेमोकरसी है और इस देश की डेमोकरसी में जुडिसरी में सब तरह एडमिस्टेशन में भी सब उसको तरब बहुत अच्छे लोग भी है जब आपके खिलाफ अच्छे कामों को करते वकत आप पर हमले होते हैं आपको कितने सारे च्छे दोस्त जो आपको जानते रहा HOW तो में सकते हैं मेरे इसाब से यह जो बात पूरी चली है । उसमें यह हो सकता है कि कि सरकार के साथ डायलोक्स होना आप जैसे जो भी एक्टिविस्ट है उनके लिए रेगुलर होता रहता है मैं बहुत ही क्लियर पूछना चाहता हूँ कि क्या लगता है कि ऐसी कौन सी सरकार थी जहां आपको फिल हुआ मैं आप किसके फैवर में है नहीं है यह उस पैटरन पे नहीं जा रहा हूँ लेकिन जहां आपको लगा हो कि यस यह गवर्मेंट या तो एक यह इनसान जो कि ऐसे एक्टिविस्ट या तो जो भी आपके साथ जुड़े हुए लोग है उनकी बात समझ सकते क्या एक भी ऐसा पॉलिटीशन अभी तक आपको लगा अच्छा वाला ऐसा है कि दो चीजे समझना जरूरी है एक पॉलिटीशन वो होता है जो आपके अच्छे काम में हमेशा तलवार जाबता है और आपको गिराने की शुरूई नहीं होने देता आप तो तुम भले बढढ भी मत पर इसको तँम बढ़ाओ ना करो तो मुझे मेरी जिन्दगी में यह तीनो तरहके पॉलिटीशन मिले और तीनो तरहके पॉलिटीशन से अपने अपने में जो भी वो बुरा कर सकते थे दai बहुत सारे पॉलिटीशन उन्योंने बुरा किया ज एक पॉलिटीशन इस देश का कह नहीं सकता, मैं जानता हूँ इस देश के महा महीम रास्टपती इस काम को बढ़ाने के लिए हमारे यहां आए, और जब ऐसे बुरे वक्त में आए, जब सरकार कहती थी कि नहीं नहीं आप इनके यहां नहीं आ सकते, इनके खिलाफ बहुत सार हैं, जब कर सकती हैं, और सारे मुकदमे जूटे सिद्ध हुए, एक भी मुकदमा आज तक 377 मुकदमों में से राजिस्तान सरकार, माइनिंग माफिया और सारे लोग मिलके चला नहीं पाए, आज तक एक मुकदमा मेरे खिलाफ मुकदमा ही नहीं बन पाया, ओके-ओके, बत पाता है, डर किससे लगता है, राजनरसिक जीवो, देखो, मेरे जीवन में यदि एक अच्छी चीज है तो वो ये, कि मैं डरता नहीं हूं किसी से, भगवान मुझे बहुत प्यार करते हैं, भगवान का संद्रक्षन मेरे उपर हमेशा रहता है, इसलिए मुझे डर मेरे प मैं लेता है, चूंकि डरता नहीं हूं, इसलिए जीवन में कम खाता हूं, कम साधनों में जिंदा रहता हूं, और इस धरती और प्रकरती से अपने जीवन के लिए जितना लेता हूं, मेहनत करके पसीना करके और उसको वापस लोताता हूं, मैंने इस धर्ती से प्रकरती से अपनी जिंदगी के लिए तनिक भी मेहनत से जादा लिया नहीं है मैंने अपनी जिंदगी में जो भी कुछ खाया जो भी कुछ पिया जो भी कुछ पहना वो अपनी मेहनत करके पहना कभी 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 सोचा दिल से पूछ रहा हूं कभी सोचा कि ये सब बाते लेके मैं जाओं लोगों के पास पॉलिटिकल फिल्ड में आने का कभी सोचा या किसी ने बुलाने की कोशिश की कि कोई बुलाते नहीं है सौभाव में बोले यह तो कभी भी बिगड़ जाएंगे अपनी बात अगर हमने नहीं मानी इनकी बात तो अपने खिलाब बोलना शुरू कर देंगे इसी वज़ा से नहीं बुलाते या जाते नहीं है आपने बिल्कुल ठीक कहा कि सब को मेरा पता है मेरे लिए यदि मैं भाजप्पा को सापनात कहता हूं तो कॉंग्रेस को नागनात कहता हूं यदि मैं पॉलिटिकल पार्टी जो ठीक काम नहीं करती हैं उनको ऐसे कहता हूं तो वो जानते हैं इसलिए मेरे पास कभी नहीं आते कि तुम हमारी पार्टी में आ जाओ लेकिन अभी नहीं और कभी किसी पार्टी में जाओंगा भी नहीं लेकिन मेरा राजनिति काम नहीं छुटेगा मेरा सामाजिक काम नहीं छुटेगा मेरी राजनिति क्या है मेरी राजनिति है कि इस देश के हर इंसान को जीने के लिए सुद्ध पानी सुद्ध हवा और सूरज की किर है और वो सब उसको आनंद मिलता रहे ये मेरी राज़ेटी है इसी इसी से इसी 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 लक्ष को रखते हुए आप अपना काम करें बहुत-बहुत शुक्रिया इतना मजा आया इतना मजा आया मेरे इसाब से हमारे सभी वीवर्स को भी मजा आया हो दर सक्मेद्रों आती खा जबीन माटे जमीन साथे अने जमीन पर रहीने करें राजिन रसी शरुवात मां कि दू ते प्रमाने मैकसे से अवर्ड मढया पछीज शामाटे पॉपिलर एना सीवाई पर्ण एम नामा एटलू उंडान अने तेमनू एटलू कार्य पद्धती एटली सरस्च छे के जेना कार नमस्काव लंसते ही